हेलो स्टूडेंट, ये क्लास डीआरटी फ़र्स्ट ईयर के लिए है, जिसमें अपना सब्जेक्ट है radiography फर्स्ट पोजिशनिंग। आज का अपना टॉपिक है वार्ड mobile radiography, यानी कि अपन ने एक्सरे मशीन से रेडियोग्राफी पढ़ ली है। अभी आज अपना टॉपिक में इसमें क्या है, वार्ड mobile radiography. इसका मतलब पता है, जैसे कि अपने एक्सरे मशीन है उसको आईसीयू वार्ड में लेके जाना। ऐसा कोई पेशेंट है जो एक्सरे डिपार्टमेंट में नहीं आ सकता है, इसलिए आईसीयू वार्ड में मशीन लेके जाएंगे और उसका एक्सरा करके लाएंगे। इसी को अपने क्या बोलते हैं, वार्ड mobile radiography. इसको आगे अपने कंटिन्यू करते हैं। Ward mobile radiography, radiography procedure perform in the ICU या ward with the help of mobile X-ray unit is called ward mobile radiography. वह radiography प्रोसीजर जो आईसीयू या वार्ड में मोबाइल एक्सरे यूनिट के द्वारा किया जाता है उसे अपने क्या बोलते हैं, वार्ड mobile radiography. अब बात करते हैं अपने पेशेंट कि वार्ड mobile radiography कर रहे हैं तो उसके लिए कैसा पेशेंट होना चाहिए। This type of radiography is done for only patient whose medical condition is such that it is impossible for them to be moved to the X-ray department from ICU. अपने वार्ड mobile radiography उसी पेशेंट की की जाती है जो पेशेंट की मेडिकल कंडीशन, यानी कि वो आईसीयू में भर्ती है या वह एक्सरे डिपार्टमेंट तक आने में सक्षम नहीं है, यानी वहाँ तक नहीं आ सकता है। ऐसे पेशेंट की आईसीयू वार्ड में मोबाइल एक्सरे मशीन ले जाके एक्सपोज किया जाता है, यानी रेडियोग्राफी की जाती है। यानी अपने पहले चेक करते हैं कि पेशेंट अपना सच में ही वहाँ एक्सरे डिपार्टमेंट में नहीं आ सकता है, उसकी कंडीशन ख़राब है, तब वहाँ जाके अपने एक्सरे किया जाता है। ये कौन कौन से वार्ड में होता है? Cardiac surgery unit, special care baby unit, orthopaedic unit. ये यूनिट्स ऐसी है जहां अपने को मोबाइल एक्सरे मशीन के द्वारा वार्ड में जाके एक्सरे करना होता है, यानी रेडियोग्राफी करनी होती है, तभी इसको अपने क्या बोलते हैं, वार्ड mobile radiography.
नेक्स्ट है अपना जनरल कमेंट्स। अपने कुछ जनरल कमेंट्स बताए गए हैं कि वार्ड mobile radiography करते समय क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए, कैसे मशीन को लेके जाना चाहिए। देखो उसमें radiographer must be ensure about patient that the examination on the ward is necessary. पहले, सबसे पहले रेडियोग्राफर क्या करता है, ये चेक करता है कि वार्ड में जाके एग्जामिनेशन करना ज़रूरी है, यानी कि पेशेंट अपना एक्सरे डिपार्टमेंट तक नहीं आ सकता है। Then correct cassette and x-ray machine is transfer to ICU by ward boy of ICU. उसके बाद रेडियोग्राफर चेक करके आया, उसके बाद वार्ड बॉय के द्वारा अपने आईसीयू में सही कैसेट और एक्सरे यूनिट ट्रांसफ़र करवाई जाती है। यानी जो अपने वार्ड में एक्सरे करके आते हैं वो अपनी मोबाइल एक्सरे मशीन होगी, तो मोबाइल एक्सरे मशीन और कैसेट को वार्ड बॉय के द्वारा आईसीयू वार्ड तक ले जाया जाता है। Tell to ward boy all precautions about x-ray machine and cassette. अपने वार्ड बॉय को बोला जाता है कि एक्सरे मशीन और कैसेट के प्रति सारे प्रिकॉशंस रखी जाए, यानी सावधानी पूर्वक उसको लेके जाना है, पूरी सभी बातों का ध्यान रखना है कि अपनी कैसेट आराम से जानी चाहिए, कहीं पे मशीन को ले जाते टाइम कहीं से टच नहीं होनी चाहिए दीवारों के, लिफ्ट के, या उसमें उससे डैमेज वगैरह आ सकता है। नेक्स्ट है कंट्रोल ऑफ इन्फेक्शन। अपन आईसीयू वार्ड में जा रहे हैं, वहाँ क्या इन्फेक्शन का डर भी रहता है, पता नहीं कौन से पेशेंट को अपने को radiography करनी पड़ेगी, कैसे कैसे पेशेंट को पोजीशन लगानी पड़ेगी, इसलिए जो इन्फेक्शन से बचने के तरीके हैं वो भी अपने को पूरी तरह ध्यान में रखने चाहिए। देखो इसमें radiographer should be wear gowns, face mask, cover shoes, gloves and cap before entering ICU. Radiographer के द्वारा gowns, face mask, cover shoes, gloves, cap ये सारे इस आईसीयू वार्ड में एंटर होने से पहले पहने हुए होने चाहिए, यानी पूरी अपनी तरह से इन्फेक्शन से बचने के लिए सभी प्रिपरेशन करके जानी चाहिए।
X-ray machine and cassette should be cleaned with the antiseptic solution before use. जब अपने एक्सरे मशीन से radiography करने जा रहे हैं तो अपने एक्सरे मशीन को और कैसेट को एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से क्लीन करते हैं, क्योंकि अपन ने पहले पेशेंट के जब एक्सपोज किया radiography करते हैं तो उसके कैसेट बिल्कुल टच में आती है, मशीन भी अपने उस वार्ड में लेके जाते हैं। नेक्स्ट radiography जैसे अपने को दूसरे आईसीयू वार्ड में या बेबी केयर वार्ड में करनी है तो उस कंडीशन में अपने मशीन को क्या है, वहाँ भी कैसेट अपनी जाएगी, मशीन जाएगी, इसलिए उस वार्ड में जाने से पहले मशीन और कैसेट को एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से क्लीन किया जाता है ताकि कोई भी इन्फेक्शन ना हो। अब बात करते हैं अपने एक्सरे इक्विपमेंट। इसमें एक्सरे जो इक्विपमेंट यूज़ में लेते हैं, अपने मशीन काम में लेते हैं, वो कौन-कौन सी लेते हैं? पोर्टेबल एक्सरे मशीन और mobile x ray machine. Portable x ray machine और मोबाइल एक्सरे मशीन में क्या डिफरेंस होता है? जो अपनी मोबाइल एक्सरे मशीन होती है वो अपने हॉस्पिटल में इस वार्ड से उस वार्ड में, फिर ऊपर से नीचे लेके जाते हैं। जो अपने पोर्टेबल एक्सरे मशीन होती है वो अपने पेशेंट के घर पे भी ले जा सकते हैं, दूसरे हॉस्पिटल में भी ले जा सकते हैं, यानी उसको अच्छी तरह इधर से उधर आराम से ले जाया जा सकता है, इसलिए वो मशीन होती है अपनी पोर्टेबल एक्सरे यूनिट। इसके इमेज क्वालिटी की बात करें कि इसकी इमेज क्वालिटी कैसी होती है या इसकी इमेज क्वालिटी को अपने कैसे बढ़ा सकते हैं, तो वो देखो, फोकल स्पॉट एरिया कम होना चाहिए, एक्सपोजर टाइम कम होना चाहिए और एक्सपोजर फैक्टर्स सफिशिएंट होने चाहिए। इससे क्या है, अपने जो इमेज की क्वालिटी है उसको बढ़ा सकते हैं। अब नेक्स्ट अपने बात करते हैं रेडिएशन प्रोटेक्शन की, यानी अपन ने मशीन की भी प्रोटेक्शन कर ली, जो अपने अंदर वार्ड बॉय जा रहा है उसको भी प्रिकॉशंस वगैरह रख ली। अब अपने खुद की सेफ्टी से बात करते हैं, खुद की सेफ्टी रेडिएशन प्रोटेक्शन कैसे करेंगे। देखो, radiographer and patient relative must be protect adequately. जो रेडियोग्राफर होता है वो और पेशेंट रिलेटिव होते हैं उनको अच्छी तरह प्रोटेक्शन यूज में लेना चाहिए, यानी पर्याप्त प्रोटेक्शन मिलना चाहिए। All medical staff and relative of other patient must be left the area where procedure perform for avoid to radiation effect.
पूरा मेडिकल स्टाफ और पेशेंट के साथ के जो भी रिलेटिव हैं उनको उस एरिया से दूर हो जाना चाहिए जहाँ एक्सपोजर होने वाला है या जहाँ अपने ये प्रोसीजर परफॉर्म कर रहे हैं, उस एरिया से दूर हो जाना चाहिए ताकि रेडिएशन से प्रोटेक्शन हो सके, जो रेडिएशन का इफेक्ट है उससे बचा जा सके। इसलिए जब अपने एक्सपोज करते हैं तो अपने जो रेडियोग्राफर होता है एक्सपोज करने वाला, वो बोलता है सभी स्टाफ को कि एक्सपोज यानी एक्सपोज किया जा रहा है, तो स्टाफ क्या करता है वहाँ से दूर हो जाता है। केयर ऑफ पेशेंट, अब अपने पेशेंट की केयर कैसे करेंगे वो बात करते हैं। देखो, before do x-ray tell to medical staff to about procedure and for care of patient. Exposure करने से पहले या प्रोसीजर करने से पहले अपने मेडिकल स्टाफ को बताया जाता है कि हम ऐसे ऐसे पेशेंट का प्रोसीजर करने आए हैं, रेडियोग्राफी करने आए हैं, तो जो भी पेशेंट की केयर होती है उसको ध्यान में रखे। May be chance of remove ECG leads और any effect on injection और कैनुला और oxygen supply, for avoid it tell to medical staff to care of patient. अगर पेशेंट के कोई भी जैसे ईसीजी लीड लगी है या कोई इंजेक्शन लगाया है, कोई कैनुला लगाया है, ऑक्सीजन सप्लाई चल रही है, तो अपने मेडिकल स्टाफ को बोल के उसको रिमूव करवा दिया जाता है ताकि अपने पेशेंट की केयर अच्छी तरह हो सके। If patient on oxygen supply so tell to medical staff to skip oxygen supply of patient to reduce the chance of any sparking condition of some time. अगर पेशेंट के ऑक्सीजन सप्लाई लगी हुई है तो अपने मेडिकल स्टाफ को बोल के ऑक्सीजन सप्लाई को हटवा दिया जाता है, क्योंकि कई बार जब हम एक्सरे मशीन करते हैं तो ऑक्सीजन क्या है, आग लगाने में ज़्यादा सक्षम होती है, तो जो ऑक्सीजन सप्लाई चल रही है बाय चांस कोई स्पार्किंग वगैरह हुई तो उससे आग लग सकती है। इसलिए कोई भी स्पार्किंग वगैरह ना हो और उससे बचने के लिए, यानी पेशेंट की केयर होगी, रेडियोग्राफर की केयर होगी, इसलिए अपने क्या करते हैं, स्पार्किंग से बचने के लिए और पेशेंट की केयर के लिए ऑक्सीजन सप्लाई को जब अपने एक्सपोज कर रहे होते हैं या एक रेडियोग्राफी कर रहे होते हैं उस टाइम हटवा दिया जाता है।
अब अपने यहाँ बात करते हैं part of ward mobile radiography. जो अपने वार्ड mobile radiography कर रहे हैं इसके कितने पार्ट्स होते हैं। तो अपन ने बात की थी कितनी यूनिट्स होती है, पोर्टेबल एक्सरे यूनिट और मोबाइल एक्सरे यूनिट, उन दोनों की अपने यहाँ बात करेंगे। तो सबसे पहले अपने बात करते हैं मोबाइल एक्सरे यूनिट की। This is a x-ray machine capable of being moved. यह एक एक्स एक्सरे मशीन होती है जिसको मूव करने आसानी होती है, यानी अपने एक वार्ड से दूसरे वार्ड में मूव करना या लेके जाना ले आना आसान रहता है। Mountain on wheel with motion brake, इसके दो व्हील्स लगे होते हैं जिसपे ये मूव करती है और इसके मोशन ब्रेक्स भी होते हैं, यानी इसके ब्रेक लगाने के लिए भी अपने को आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि ओनली व्हील रहेंगे तो अपन ने जैसे पोजीशन लगा दी, सेंटरिंग कर दी, अगर वो थोड़ी सी हिल गई तो उसमें अपने रेडियोग्राफी इमेज क्लियर नहीं आएगी। इसलिए जब अपने पेशेंट के बेड के पास मशीन को लेके जाते हैं तो वहाँ जाके मशीन के ब्रेक्स लगा दिए जाते हैं, उसके बाद सेंटरिंग और मशीन की पोजीशन सेट की जाती है। It heavier than portable x-ray unit, ये जो अपने पोर्टेबल एक्सरे यूनिट होती है उससे थोड़ी भारी होती है। नेक्स्ट अपने बात करते हैं मोबाइल एक्सरे यूनिट के कंपोनेंट्स की, इसके कौन-कौन से पार्ट होते हैं। देखो tube, tube stand, high tension transformator, transformer और कंट्रोल यूनिट, ये चार इसके पार्ट्स होते हैं। आपने एक्सरे मशीन देखी होगी, जैसे हाथी के सूंड की तरह उसके आगे सूंड लगा रहता है जिसके अंदर आगे अपनी एक्सरे मशीन लगी होगी और पीछे उसके पूरा कंट्रोल कंसोल रहता है। Tube focal spot area small, जो ट्यूब का फोकल स्पॉट एरिया होता है वो स्मॉल रहता है। It have a limit of exposure means can not give exposure higher than 100 KV. इसमें एक्सपोजर की लिमिट्स रहती है, इसमें अपने 100 केवीपी से ज़्यादा के एक्सपोजर नहीं दे सकते हैं, यानी ज़्यादा से ज़्यादा अपने केवी 100 तक ही लेके जा सकते हैं, इससे ज़्यादा केवीपी नहीं दे सकते हैं। Penetration power is low than normal x-ray unit, जो अपनी नॉर्मल एक्सरे यूनिट होती है उससे एक्सरे मशीन की, मोबाइल एक्सरे मशीन की पेनिट्रेशन पावर कम होती है।
अगर अपने एक्सरे मशीन और मोबाइल एक्सरे मशीन की तुलना करें तो जो मोबाइल एक्सरे मशीन है इसकी पेनिट्रेशन पावर कम होती है। कंट्रोल यूनिट है वो, जो इसके कंट्रोल यूनिट होती है उसमें क्या क्या होता है, switch on off, on off करने के लिए स्विच होता है, केवीपी सिलेक्शन, एमएस सिलेक्शन, यानी उसे अपनी केवी सिलेक्शन कर सकते हैं और एमएस सिलेक्शन भी कर सकते हैं। Electricity provided by portable sorry mobile x-ray machine को इलेक्ट्रिसिटी किस प्रकार दी जाती है? डायरेक्ट एसी या डायरेक्ट अल्टरनेटिंग करंट दिया जाता है या बैटरी पावर, या इसमें बैटरी लगी होती है उससे एक्सपोज किया जा सकता है। नेक्स्ट अपने बात करते हैं पोर्टेबल एक्सरे यूनिट की। अपनी पोर्टेबल एक्सरे यूनिट कैसी होती है? Portable can be handled by one able bodied person at a time. Portable machine ऐसी होती है जो एक पर्सन के द्वारा आसानी से हैंडल की जा सकती है, यानी एक जगह से दूसरी जगह आसानी से लेके जा सकता है। पोर्टेबल एक्सरे मशीन क्या है? अपने को जैसे कि एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल में या पेशेंट के घर पे या एक वार्ड से दूसरे वार्ड में अपने लेके जा सकते हैं, इसलिए उस मशीन को क्या है थोड़ा हल्का रखा जाता है। जो अपनी मोबाइल एक्सरे मशीन होती है उससे पोर्टेबल एक्सरे मशीन थोड़ी हल्की होती है और उसको आसानी से पेशेंट सॉरी रेडियोग्राफर या कोई भी वार्ड बॉय है वो उसको आसानी से हैंडल कर सकता है और ओनली सिंगल पर्सन उसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जा सकता है। Can be taken around the hospital, some place distance from hospital और even to a patient's home. इस मशीन को अपने हॉस्पिटल में या हॉस्पिटल के चारों तरफ some place distance from hospital, कोई ऐसा स्थान जो हॉस्पिटल के पास में है या हॉस्पिटल से थोड़ा सा दूर है वहाँ, या अपने इसको पेशेंट्स के होम पे भी लेके जा सकते हैं। इसलिए इसी मशीन को पोर्टेबल एक्सरे मशीन कहा जाता है। इसके कंपोनेंट्स होते हैं tube, tube stand, high tension transformer और कंट्रोल यूनिट। यानी सेम उसी की तरह होती है, पर इसके थोड़ा जो अपना एक्सपोजर होता है वो थोड़ा कम रहता है और ये थोड़ी हल्की होती है क्योंकि ये अपने को हॉस्पिटल से बाहर भी लेके जानी पड़ती है।
पोर्टेबल एक्सरे मशीन के ट्यूब की बात करें तो उसमें ट्यूब रहती है अपनी स्टेशनरी एनोड एक्सरे ट्यूब और जो उसका फोकल स्पॉट एरिया है वो स्मॉल रहता है। It have a limit of exposure factor less than mobile x-ray unit. इसमें भी क्या है अपने एक्सपोजर जो फैक्टर होते हैं उसकी लिमिट फिक्स रहती है और मोबाइल एक्सरे यूनिट से कम रहती है। यानी मोबाइल एक्सरे यूनिट में अपने 100 केवी तक एक्सपोजर दे सकते हैं, पर पोर्टेबल एक्सरे मशीन में मोबाइल एक्सरे मशीन से भी एक्सपोजर फैक्टर कम रहते हैं। पोर्टेबल एक्सरे मशीन के अपने कंट्रोल यूनिट्स की बात करें तो उस पर स्विच ऑन ऑफ यानी ऑन ऑफ करने के स्विच होते हैं, केवी सिलेक्शन, केवी का अपने सिलेक्शन कर सकते हैं, अमेस सिलेक्शन और उसमें अपने अमेस का भी सिलेक्शन कर सकते हैं। इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइडेड बाय, जो अपनी पोर्टेबल एक्सरे मशीन होती है उसमें इलेक्ट्रिसिटी कैसे प्रोवाइड की जाती है, AC power, alternating current power या बैटरी बैकअप, या उसमें बैटरी बैकअप रहता है जिसके द्वारा अपने इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जाती है। ये अपने को एक मोबाइल एक्सरे मशीन का डायग्राम दिखाया गया है। इसी प्रकार की अपनी पोर्टेबल एक्सरे मशीन होती है, पर मोबाइल एक्सरे मशीन से पोर्टेबल एक्सरे मशीन थोड़ी हल्की होती है और इसके केवी एक्सपोजर है वो भी कम रहते हैं। इन मोबाइल एक्सरे मशीन को अपने इस यानी एक वार्ड से दूसरे वार्ड में या एक्सरे रूम से आईसीयू वार्ड तक लेके जाते हैं। जो पोर्टेबल एक्सरे मशीन होती है उसको अपने हॉस्पिटल के चारों, हॉस्पिटल में चारों तरफ या हॉस्पिटल के पास कोई स्थान है जहाँ अपने को रेडियोग्राफी इमेज लेनी है वहाँ, या पेशेंट के होम पे भी लेके जानी पड़ती है। इसलिए इस मशीन को अपने पोर्टेबल एक्सरे मशीन कहा जाता है। ये अपनी वार्ड mobile radiography कंप्लीट होती है। Thank you.